सभी दोस्तों को नमस्कार, जयहिंद। मैं नरेश सिंह आप सभी का YouTube channel Preparation of Teaching NTA NET में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम बात करेंगे मेमोरी हायरार्की या मेमोरी का पदक्रमाक क्या होता है। दोस्तों मेमोरी हायरार्की जो है क्या है, सबसे पहले हम उस पर बात कर लेते हैं। The memory hierarchy of a computer system, यह एक कंप्यूटर के सिस्टम में जो है मेमोरी का एक सिस्टम है। यह स्पीड में डिफरेंस को हैंडल करती है। जो कंप्यूटर में स्पीड्स होती है, स्पीड्स का डिफरेंस होता है, उसको मेमोरी हायरार्की जो है हैंडल करती है। दूसरा पॉइंट पे चलते हैं, कंप्यूटर आर्किटेक्चर में मेमोरी पदानुक्रम यानी कि हायरार्की कंप्यूटर संग्रहण को प्रतिक्रिया समय के आधार पर पद पदानुक्रम में अलग-अलग करता है, चूँकि प्रतिक्रिया समय, जटिलता और क्षमता संबंधी है। इस इसीलिए इसके प्रदर्शन और नियंत्रण तकनीकी द्वारा स्तरों को अलग-अलग किया जा सकता है। तो दोस्तों आप इन दोनों पॉइंट से समझ गए होंगे मेरा मेमोरी हायरार्की क्या है। मेमोरी हायरार्की को साइज के आधार पर, स्पीड के आधार पर और हम साइज के आधार पर भी बहुत तरह से लिखते हैं, इसके बारे में आगे बात करेंगे। तो सबसे पहले चलते हैं जो faster to slow memory hierarchy है, स्पीड के जो आधार पर मेमोरी है वह कौन सी होती है, सबसे ज़्यादा स्पीड किस मेमोरी की होती है। हम पढ़ते रहते हैं कि यह मेमोरी है, लेकिन अगर स्पीड के आधार पर देखा जाए तो कंप्यूटर में सबसे ज़्यादा रजिस्टर्ड मेमोरी होती है, उसकी स्पीड सबसे ज़्यादा होती है। उसके बाद थोड़ा सा स्लो जो है कैच मेमोरी, फिर उसके थोड़ा सा स्लो बाद मेन मेमोरी, फिर उसके थोड़ा स्लो होती है मैग्नेटिक मेमोरी और ऑप्टिकल मेमोरी। ये जो है स्पीड के आधार पे सबसे आपको इसमें पता चल गया। अगर नीचे से बात करें स्लो टू फास्ट, तो स्लो में जो सबसे पहले ऑप्टिकल आ जाएगी, फिर मैग्नेटिक मेमोरी आ जाएगी, फिर मेन मेमोरी आ जाएगी, फिर कैच मेमोरी आ जाएगी, फिर रजिस्टर मेमोरी आ जाएगी। तो आपको हायरार्की किसी भी तरह से पूछा जा सकता है, ऐसा नहीं है फास्ट टू स्लो तो स्लो टू फास्ट भी पूछा जा सकता है। इसको हम एक चित्र के द्वारा आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। चित्र में जैसे सबसे ज़्यादा दिया है, एक पैरा माउंट बना है, register memory, cache memory, main memory, magnetic disc या ऑप्टिकल डिस्क या मैग्नेटिक टैप। ये जो है इसका कंप्यूटर का स्पीड के आधार पर मेमोरी का एक, इसको आप फास्टर टू अगर स्लो देखते हैं तो ऊपर से देखें, अगर स्लो टू फास्ट देखना चाहते हैं या फास्ट की तरफ आप गिनती करना चाहते हैं तो आप नीचे से, जैसे मैग्नेटिक टेप हो गया, मैग्नेटिक डिस्क हो गया, मेन मेमोरी, कैच मेमोरी और रजिस्टर मेमोरी। अब इसके बाद चलते हैं मेमोरी हायरार्की स्टोरेज के आधार पर। जो स्टोरेज होती है किस आधार पर होती है। अब ये जो चारों मेमोरी बताया है तो यह आपकी मेमोरी हो गई, लेकिन इसमें भी किस हिसाब से स्टोरेज होती है। जैसे सबसे छोटा होता है बिट, बिट के बाद बिट दो चार बिट बन के एक बाइट्स बनाते हैं, और जो बहुत सारे बाइट्स होते हैं वो फील्ड बनाते हैं। जैसे मैं एक छोटा सा उदाहरण दूं, जब किसी बच्चे का आप कोई डिटेल लिख रहे हैं इस क्लास के अंदर, जो उसके अंदर एक उस बच्चे का खाना, मान लिया आपने उसके लिए दस खाने बताए बनाए अलग अलग सब्जेक्ट के, जैसे हिस्ट्री में कितने नंबर आए और यूनिट के प्रत्येक यूनिट में, कहने मतलब जो यूनिट टेस्ट हुआ मंथली, और हाँ, उसका साइंस में कितने हैं, सी एस एस टी में कितने हैं, और उसके बाद संस्कृत में कितने हैं, हिंदी में कितने हैं, तो वह एक तरह का आपका फील्ड होगा। और जब आपने जो है उस फील्ड को सभी को अगर देखा जाए तो एक बच्चे का जब पूरा डाटा बना लेते हैं, पूरी एक सीट बना लेते हैं, तो उसको रिकॉर्ड बोला जाता है। और फाइल जो होता है, एक क्लास में मान लिया नब्बे स्टूडेंट हैं, पचास स्टूडेंट हैं, जो पचास के पचास स्टूडेंट का आपने इस तरह का डाटा बनाया है, और डाटा बनाने के बाद उसको एक फाइल में सभी बच्चों का सेव कर लिया, उसको फाइल होता है। और डाटाबेस जो है, मान लिया पूरे स्कूल में क्लास एक से लेकर मान लिया ट्वेल्थ तक का स्कूल है, और ट्वेल्थ तक के स्कूल के प्रत्येक बच्चे, क्लास के प्रत्येक बच्चे का जो रिकॉर्ड फाइलों को आपने इकट्ठा करके रखा, उसको डाटाबेस कहते हैं। तो इस तरह करके ये मेमोरी को साइज के आधार पर बोला जाता है। अब मेमोरी हायरार्की कंप्यूटर स्टोरेज, जो कंप्यूटर में स्टोरेज होती है, अब उस आधार पर पूछा जाता है। दोस्तों इससे क्वेश्चन भी आ चुका है। तो सबसे पहले मेमोरी जो है कंप्यूटर एक सिस्टम में मेन जो होता है, कहीं जो भी मेमोरी अटैच होती है वो सीपीयू में होती है। सीपीयू की मेमोरी जो है, जो अलग अलग तरह की मेमोरी होती है, उसको रजिस्टर में बांट दिया जाता है। रजिस्टर के बाद कैच मेमोरी, कैच मेमोरी के बाद मेन मेमोरी, और मेन मेमोरी के बाद सेकंड मेमोरी आती है। अब इसमें जो है कुछ ये चित्र दिया है, इसमें आप देख सकते हो, इसमें जैसे एक बिट्स एक बाइट के बराबर होता है, निबल चार बिट्स के बराबर होता है, बाइट्स जो है आठ बिट्स के बराबर होता है, किलो बाइट्स जो है एक हज़ार चौबीस बाइट्स के बराबर होता है। और इधर तो दूसरी साइड में लास्ट में दिया है, ये सब बाइट्स दिया है। आप इनको जैसे हज़ार में हज़ार होगा सबसे छोटे एक हज़ार चौबीस, फिर इसके बाद दस लाख होगा, दस करोड़ होगा, अरब होगा, खरब होगा, मिलियन, इस तरह करके ये बढ़ता जाएगा। और फिर उसके बाद एक जो मेगाबाइट्स होता है उसमें एक हज़ार चौबीस किलोबाइट्स होते हैं, एक गीगाबाइट्स में जो है एक हज़ार चौबीस मेगाबाइट्स होते हैं, एक टेराबाइट्स में जो है एक हज़ार चौबीस गीगाबाइट्स होते हैं, और एक पेटाबाइट्स में जो है एक हज़ार चौबीस टेराबाइट्स होते हैं, एक एक्साबाइट्स में जो है एक हज़ार चौबीस पेटाबाइट्स होते हैं, और एक जेटाबाइट्स में जो है एक हज़ार चौबीस एक्साबाइट्स होते हैं, और एक योटाबाइट में जो है एक हज़ार चौबीस जेटाबाइट्स होते हैं। ये इस तरह करके भी आप इस मेमोरी को चेक कर सकते हैं। इधर जो है सभी पूरा बाइट्स में दिया है, इसको याद करने का तरीका मैं और बताऊंगा कैसे याद कर सकते हैं।
मेमोरी हायरार्की साइज के आधार पर, साइज के आधार पर देखें, कभी कभी हम ऐसे भी लिखते हैं, एक के बी को हम कभी कभी दस की घात, दो की घात दस बाईस के तौर पर भी लिखते हैं। और इससे भी क्वेश्चन आया है, जैसे मान लिया पूछा गया था एक जी बी बराबर कितना होता, तो उसमें दो की घात तीस, पचास, साठ, अड़तालीस। और एक चीज़ और याद कर लें आप, इसमें जो दस का जो टेबल टाइप का दस, बीस, तीस, चालीस, इस तरह करके आपने एक बार याद कर लिया, एक के बी बराबर दस की घात दो की घात दस, एक एम बी बराबर दो की घात बीस, एक जी बी बराबर दो की घात तीस, एक टी बी बराबर दो की घात चालीस बाइट्स, एक पी बी बराबर दो की घात पचास बाइट्स, एक ई बी बराबर दो की घात साठ बाइट्स, एक जे बी बराबर जे जेड बी बराबर दो की घात सत्तर, एक वाई बी बराबर दो की घात अस्सी बाइट्स। तो आप कभी भी नहीं भूल पाएंगे। अगर उसमें कोई भी आ गया और आपको उसको क्रम याद है तो आप आसानी से क्वेश्चन कर पाएंगे। तो दोस्तों इसमें दस, लेकिन एक चीज़ ध्यान रखें, अगर इसमें दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर के क्रम में दो का जो घात बढ़ रही है, अगर वह अड़तालीस, छप्पन बीच किया जाए तो उसको नहीं करना और आप एक क्रम याद कर लें। अब इसी के आधार पर कभी-कभी क्वेश्चन ऐसे भी पूछा गया है, यह भी मेमोरी जो है हायरार्की साइज ही है, चीज ही एक है लेकिन लिखने का अलग तरीका हो जाता है और कभी-कभी हम कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इसमें दिया है एक की बी बराबर दस की घात तीन बाइट्स, एक एम बी बराबर दस की घात छः बाइट्स, एक जी बी बराबर दस की घात नौ बाइट्स, एक टी बी बराबर दस की घात बारह बाइट्स, एक पी बी बराबर दस की घात पंद्रह बाइट्स और एक ई बी बराबर दस की घात अट्ठारह बाइट्स और एक G B Z B Y बराबर दस की घात इक्कीस बाइट्स और एक वाई टी बराबर दस की घात चौबीस बाइट। दोस्तों इसमें देखने वाली बात यह है, अगर दस की घात में पूछ लिया आपको तो आपको तीन का जो टेबल होता है वह याद कर ले, उसका क्रम पहले से आपको याद है तो आप कभी भी नहीं भूल पाएंगे। एक बार क्वेश्चन आया है, जीबी का यूज में पूछा गया था, दस की घात उसमें नौ दिया था, बारह दिया था, तेरह दिया था और इक्कीस दिया था। तो आपको जो है इसमें दस की घात जो नौ था वह सही था। आप इसमें अगर दस का देखो, वहाँ पर दो का पूछा गया था, दो की घात दस को, और यहाँ पर दस की घात, तो इसको तीन के क्रम में याद रख लें। इसका एक क्रम K B, M B, G B, T B, P B, E B, Z B, Y B. तो ये तो नॉर्मली है, आप इसको याद कर सकते हैं। उसके बाद दस की घात तीन, तीन के टेबल के तौर पे आप बढ़ते जाएं, आपका क्वेश्चन आपको याद भी आराम से हो जाएगा। तो आपको ये ट्रक याद करने के लिए बहुत बेटर है। अब इसके बाद जो है आपको मैं एक चित्र के द्वारा दिखाना चाहता हूँ, जो मेमोरी का एक है, स्मॉल साइज से बिग साइज के लिए जो होता है।
जैसे वोलेटाइल मेमोरी होती है वो नॉन वोलेटाइल मेमोरी के बारे में बताया गया है। अब चलते हैं दोस्तों इसमें देखते हैं हम। अब इसमें जो मैं अभी आपको बता रहा था, जैसे वहाँ पर जो दिया था थाउजेंड क्या होता है, दस की घात तीन को हम थाउजेंड बोलते हैं, और किलोबाइट मान लिया दो की घात दस दिया है जैसे, और वहाँ पर एक हज़ार चौबीस था, तो ये इस तरह करके लिख सकते हैं। मिलियम में अगर लिखेंगे तो दस की घात छः, जैसे मैंने अभी बताया। इसमें कुछ अलग अलग उदाहरण दिए हैं, इसलिए मैं आपको इसको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो अगर मिलियन पूछ लिया, अगर दस की घात इसको मिलियन माने या दस की घात छः, तो इसको एक लाख की तरह आप इस तरह भी लिख सकते हैं। और मेगाबाइट्स दस की घात बीस, ये ऊपर भी मिलियन है और ये भी है, तो ये सेम हो जाएगा। लेकिन इसमें क्या है, वो पूरा पूरा एक लाख है, एक लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर है, और बिलियन जो है दस की घात नौ भी लिख सकते हैं, और बिलियन में इतना होता है। जीटाबाइट दस की घात तीस होता है, तो इतना इसमें जो है इस तरह आएगा। और ट्रिलियन और टेराबाइट आपको इस तरह भी पूछ सकता है, तो आपको पता होना चाहिए किलोबाइट्स, मिलियन, बिलियन, ट्रिलियन ये कितना होता है और किस तरह करके पूछ सकता है, किस तरह करके लिखा जा सकता है, तो आपको इसका भी ध्यान होना चाहिए। अब मेमोरी हायरार्की जो साइज के आधार पर ऐसे भी कर देते हैं हम। एक तरीका और बताता हूँ, कई बार जो है ये भी ट्रैक आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा। अगर एक के बी बराबर पूछा तो एक हज़ार आ जाएगा, और एक एम बी बराबर पूछा तो आप एक हज़ार का याद रखें कि के बी में एक हज़ार होते हैं। फिर उसके बाद अगर आपको जीरो जीरो में बिल्कुल राउंड फिगर में पूछा तो तीन जीरो लगाते चले जाएं, आपको जो है आसानी हो जाएगी। तो जैसी या आपने जो मैं वहाँ पर बताया था कि वो तीन का टेबल याद रखें, जो दस की घात तीन, बीस, दस की घात छः, और इसी में सेम है, इतना ही जीरो इसमें बढ़ता जाएगा। एक के बी बराबर वन थ्री जीरो और एक एम बी बराबर वन सिक्स जीरो, एक जी बी बराबर वन नाइन जीरो, एक टी बी बराबर जो है वन और ट्वेल्व जीरो, और एक पी बी बराबर वन और फिफ्टीन जीरो, एक ई बी बराबर वन और eighteen zero, one Z B बराबर वन एक, कहना मतलब ट्वेंटी वन जीरो और एक वाई बी बराबर वन और ट्वेंटी फोर जीरो। तो इसमें इसी तरह तीन तीन का हर क्रम में जीरो बढ़ता जाएगा। अब दोस्तों थोड़ा सा मेमोरी हायरार्की साइज के कभी-कभी इस तरह भी पूछ लिया जाता है, हालांकि उसमें देखा होगा आपने वन बिट्स बराबर जीरो और वन होता है, एक निब्बल बराबर चार बिट्स होते हैं, एक बाइट्स बराबर आठ बिट्स होते हैं, एक वर्ड्स, कहीं भी इसमें वर्ड्स का वो नहीं आया था तो मैंने यहाँ एक वर्ड्स जो होता है तो दोस्तों आठ से लेकर नाइन्टी सिक्स बिट्स का एक वर्ड बन जाता है। एक के बी आपका फिर आ गया एक हज़ार चौबीस बिट्स, एक एम बी एक हज़ार चौबीस, फिर ये एक जी बी एक हज़ार चौबीस एम बी, एक टी बी एक हज़ार चौबीस जी बी, एक पी बी एक हज़ार चौबीस, नहीं यहाँ पर टी बी आएगा दोस्तों, यह गलत हो गया है, और एक बी बराबर एक हज़ार चौबीस, यह जो है साइज के आधार पर है। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और दोस्तों आपको बताना चाहता हूँ, आपको हमारे youtube चैनल पर जो है फर्स्ट पेपर के संबंधी प्रत्येक प्रकार की वीडियो मिल जाएगी। कोई भी टॉपिक ऐसा नहीं है जिसकी वीडियो नहीं बनाई गई है। इसके अलावा जो है आपको
सब कुछ मिल।
UGC NET के सेकंड पेपर यानी सब्जेक्ट हिस्ट्री के भी प्रैक्टिस सेट साथ साथ में जो प्रत्येक टॉपिक के बारे में जानकारी दी जा रही है। दोस्तों वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू, धन्यवाद।